नमस्कार, evening news में आपका स्वागत है। आइए दिन भर के मुख्य खबर पर नजर डालते हैं। झारखंड में 20 सितंबर से 6, 7 और 8 के लिए शुरू होगी क्लास। झारखंड में 20 सितंबर से कक्षा 6, 7 व 8 की ऑफलाइन कक्षा आरंभ हो जाएगी। बता दें कक्षा 9, 10, 11 व 12वीं की ऑफलाइन कक्षा पूर्व की तरह चलती रहेगी। स्कूल में छात्र शिक्षकों को मास्क पहनना अनिवार्य होगा। वहीं डिजिटल कंटेंट और ऑनलाइन शिक्षा भी जारी रहेगी। बता दें अटेंडेंस अनिवार्य नहीं किया जाएगा। छात्रों के लिए ऑफलाइन क्लास एक विकल्प के रूप में होगा। अभिभावकों की अनुमति से ही बच्चे स्कूल जा सकते हैं। वहीं स्कूल में ग्रुप कल्चरल गतिविधियों पर रोक रहेगी। ऑफलाइन टेस्ट व परीक्षा नहीं होगी। पीएम मोदी को सीएम हेमंत ने दी जन्मदिन की बधाई। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जन्मदिन है। बता दें झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उनके जन्मदिन पर बधाई और शुभकामनाएं दी है। मुख्यमंत्री ने उनके उत्तम स्वास्थ्य और सुखी जीवन की कामना की है। इधर झारखंड भाजपा समेत अन्य पार्टियों के नेताओं ने भी पीएम मोदी को जन्मदिन की बधाई दी। बता दें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज इकहत्तर साल के हो गए हैं। विश्वकर्मा पूजा के दिन ही उनकी जन्मदिन होता है। अनुबंध पारा चिकित्सक कर्मी बीस से करेंगे आंदोलन। झारखंड अनुबंधित पारा चिकित्सक कर्मी संघ अपनी लंबित मांगों को लेकर सोमवार को नेपाल हाउस का घेराव करेगा। संघ की ओर से स्वास्थ्य सचिव अरुण सिंह को मांग पत्र सौंपते हुए एक सप्ताह के अंदर मांगों को पूरा करने की मांग की गई है। बता दें एक सप्ताह में अगर मांगे नहीं मानी जाती है तो संघ ने उग्र आंदोलन करने की चेतावनी दी है। संघ के आंदोलन के बाद चिकित्सा व्यवस्था बाधित होने के आसार हैं। बदलते मौसम के साथ वायरल डेंगू चिकनगुनिया की चपेट में आ रहे लोग। इस बारिश के मौसम में वायरल फीवर से अधिकतर लोग बीमार पड़ रहे हैं। बता दें बदलते मौसम में सर्दी खांसी के साथ हाई फीवर सबसे बड़ी समस्या बन रही है। इधर रिम्स के मेडिसिन यूनिट में वायरल फीवर वाले करीब साठ फीसदी मरीज भर्ती हैं। बता दें इनका इलाज चल रहा है। साथ ही ट्रामा सेंटर में भी कुल तीस मरीजों में से आधे मरीज वायरल फीवर के ही भर्ती हैं। बच्चा वार्ड में मरीजों से भी भर चुका है। यहाँ भी अधिकतर बच्चे वायरल फीवर के ही हैं। सभी सामान्य मरीजों की संख्या अस्पतालों में अधिक है। बता दें जबकि कोरोना मरीजों की संख्या अभी अस्पतालों में नहीं के बराबर है। आज दिन भर छाए रहेंगे बादल। राजधानी रांची में विश्वकर्मा पूजा के दिन सुबह का मौसम सुहाना बना हुआ है। बता दें आसमान में हल्के से मध्य दर्ज के बादल देखने को मिल रहे हैं। वहीं आर्द्रता का स्तर सतासी प्रतिशत है। बता दें सुबह आठ बजे सात किलोमीटर की रफ्तार से धीमी हवा चलने से लोगों को गर्मी का एहसास नहीं हो रहा। वहीं मौसम विभाग के अनुसार आज दिन भर रांची में बादल छाए रहेंगे। इसके साथ ही शाम तक एक से दो बार हल्की बारिश हो सकती है। इस दौरान शहर के अधिकतम तापमान में दो डिग्री तक की बढ़ोतरी होने की संभावना है, जबकि न्यूनतम तापमान लगभग सामान्य रहेगा।
झारखंड में ज़्यादा दुर्घटना वाले स्थलों के पास बनेंगे ट्रामा सेंटर। राज्य में जिन जगहों पर ज़्यादा दुर्घटना होती है, उसके आसपास प्राथमिकता के आधार पर ट्रामा सेंटर बनाए जाएंगे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अधिकारियों को वैसे सड़कें एवं ब्लॉक स्पॉट चिन्हित करने का निर्देश दिया है, जहां अधिक दुर्घटनाएं होती है। बता दें, ऐसे स्थलों पर ट्रामा सेंटर के निर्माण में प्राथमिकता देने को कहा है। मुख्यमंत्री गुरुवार को प्रोजेक्ट भवन में स्वास्थ्य विभाग के कार्यों की समीक्षा कर रहे थे। बता दें, सीएम ने राज्य के सबसे बड़े मेडिकल कॉलेज रिम्स में बेहतर स्वास्थ्य सुविधा की उपलब्धता सुनिश्चित करते हुए नया स्वरूप देने का निर्देश दिया है। झारखंड के सरकारी स्कूलों में शुरू होगी जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा की पढ़ाई। झारखंड के सरकारी स्कूलों में प्रारंभिक स्तर से ही जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा की पढ़ाई शुरू होगी। वैसे स्कूल जहां किसी एक जनजातीय या क्षेत्रीय भाषा पढ़ने वाले पचास फीसदी से ज़्यादा बच्चे होंगे, वहां संबंधित भाषा की पढ़ाई होगी। बता दें, जनजातीय व क्षेत्रीय भाषा की पढ़ाई संबंधित मातृभाषा में ही होगी। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। इसके लिए सभी जिला से रिपोर्ट तलब की गई है कि किस क्षेत्र में कौन-कौन से जनजातीय भाषा के छात्र अधिक हैं, साथ ही किन स्कूलों में किस जनजातीय भाषा के कितने प्रतिशत छात्र छात्राएं हैं। मधुमक्खियों और भौरों के हमले में दस लोग जख्मी। कोडरमा और चतरा जिले में गुरुवार को मधुमक्खियों और भौरों के हमले की अलग अलग घटनाओं में दस लोग जख्मी हो गए हैं। बता दें, इनमें कोडरमा के इंदरवा चितरपुर में तीन महिलाओं समेत सर्वाधिक पाँच लोग मधुमक्खियों के हमले का शिकार हुए। सभी एक ही परिवार के हैं। घटना के समय सभी खेत में काम कर रहे थे। बता दें, कोडरमा सदर अस्पताल में भर्ती कराए गए लोगों में रीना देवी, बसंती देवी, लक्ष्मी देवी और रवि कुमार और मुंशी सिंह शामिल हैं। एचईसी कैंपस में स्मार्टफोन के इस्तेमाल पर रोक। देश के सबसे पुराने सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम में से एक हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन एचईसी के प्रबंधन ने एक चौंकाने वाला आदेश जारी किया है। बता दें, कंपनी के कार्मिक और प्रशासन विभाग की ओर से एक सर्कुलर जारी कर एचईसी परिसर में स्मार्टफोन के इस्तेमाल को प्रतिबंधित कर दिया गया है। सर्कुलर के जरिए जारी आदेश के मुताबिक नया प्रावधान 30 सितंबर से लागू होगा। बता दें कि एचईसी के हटिया स्थित प्लांट में तकरीबन 4000 कर्मचारी काम करते हैं। HEC Hatia project worker union ने प्रबंधन के इस फैसले को नासमझी करार दिया है। रिम्स में दवा की कमी की जानकारी ऑनलाइन। रांची के रिम्स अस्पताल में इस सिस्टम लागू हो जाने के बाद यहां भर्ती मरीजों को परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। बता दें, रिम्स में सबसे बड़ी समस्या दवा को लेकर है। यहां भर्ती मरीजों को हर दवा नहीं मिलती है। इस कारण मरीजों को हर बार बाहर से दवा खरीदनी पड़ती है। पिछले माह ही ब्लैक फंगस की मरीज उषा देवी के परिवार ने न्यायालय का दरवाज़ा खटखटाया था और एक माह के अंदर चालीस हज़ार की दवा खरीदने का बिल दिखाया गया। इसके बाद न्यायालय ने प्रबंधन को इस संबंध में जमकर फटकार भी लगाई। यह हाल हर विभाग का है, जहां के मरीजों को दवा बाहर से ही खरीदनी पड़ती है। रक्षा मंत्रालय की समिति में शामिल हुए महेंद्र सिंह धोनी। एनसीसी को लेकर रक्षा मंत्रालय की ओर से गठित पंद्रह सदस्यों वाली कमेटी में भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी भी शामिल किए गए हैं। बता दें, इसके अलावा इस कमेटी में बिजनेसमैन आनंद महिंद्रा का भी नाम शामिल है। रक्षा मंत्रालय ने एनसीसी को पहले से और अधिक प्रासंगिक बनाने के लिए उसकी व्यापक समीक्षा के लिए यह इस कमेटी का गठन किया है। बता दें, रक्षा मंत्रालय की ओर से बनाई गई इस कमेटी में धोनी और आनंद महिंद्रा के अलावा कर्नल राज्यवर्धन सिंह राठौर, राज्यसभा सदस्य विनय, वित्त मंत्रालय में प्रधान आर्थिक सलाहकार संजीव और जामिया मिलिया इस्लामिया की वाइस चांसलर नजमा अख्तर का नाम शामिल है। झारखंड में कर्मा व विश्वकर्मा पूजा को लेकर अलर्ट। झारखंड में कर्मा और विश्वकर्मा पूजा को लेकर ADG special branch Murari Lal Meena ने रिपोर्ट तैयार कर सभी जिलों के एसपी को सुरक्षा के दृष्टिकोण से अलर्ट कर दिया है। बता दें, एसपी को जानकारी दी गई है कि कर्मा पूजा स्थल अखाड़ा में काफ़ी भीड़ हो जाती है। भीड़ का लाभ उठाकर असामाजिक और आपराधिक तत्व व्यवधान उत्पन्न कर सकते हैं। ऐसी घटना को रोकने के लिए निगरानी करने की जरूरत है। करम पर्व के दूसरे दिन भी सतर्क रहने की आवश्यकता है। वहीं विश्वकर्मा पूजा के अवसर पर प्रतिमा विसर्जन के दौरान डीजे बजाने को लेकर विवाद होता है, इसलिए इस दौरान संवेदनशील स्थानों पर सुरक्षा की आवश्यकता है। धनबाद जज मामले में तेईस को हाई कोर्ट में जमा होगी रिपोर्ट। झारखंड हाई कोर्ट ने जज उत्तम आनंद की मौत के मामले में स्वतः संज्ञान से दर्ज जनहित याचिका पर गुरुवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सुनवाई की। Chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने सीबीआई की ओर से प्रस्तुत सीलबंद जांच रिपोर्ट को देखने के बाद नाराजगी जताई। अगली सुनवाई के दौरान सीबीआई के जोनल डायरेक्टर को वर्चुअल उपस्थित होने का निर्देश दिया है। बता दें, सीबीआई को जांच की स्टेटस रिपोर्ट सीलबंद प्रस्तुत करने का निर्देश देते हुए मामले की अगली सुनवाई के लिए खंडपीठ ने तेईस सितंबर की तिथि निर्धारित की है। झारखंड में दुर्गा पूजा गाइडलाइन जारी। कोरोना की तीसरी लहर को देखते हुए इस बार दुर्गा पूजा पंडाल में श्रद्धालु नहीं, सिर्फ पुजारी, आयोजक व वॉलेंटियर को जाने की अनुमति होगी। उनकी भी संख्या अधिकतम पच्चीस होगी। बता दें, पारंपरिक तरीके से ही पूजा पाठ की अनुमति होगी, इनमें लोगों की भागीदारी नहीं होगी। श्रद्धालु दूर से ही प्रतिमा का दर्शन कर सकते हैं। अठारह साल से कम उम्र के बच्चे के पंडाल में प्रवेश करने पर रोक रहेगी। प्रतिमा की ऊंचाई अधिकतम पाँच फीट से अधिक नहीं होगी और पंडाल छोटा होगा।
हजारीबाग के छात्रों को लाखपति बनने का मौका। झारखंड के हजारीबाग के सरकारी व गैर सरकारी स्कूलों में कक्षा छः से बारहवीं में पढ़ रहे विद्यार्थी फिट इंडिया क्विज प्रतियोगिता में शामिल होकर लाखपति बन सकते हैं। बता दें, क्विज प्रतियोगिता का आयोजन भारतीय खेल प्राधिकार, युवा एवं खेल मंत्रालय द्वारा देश भर में शुरू किया गया है। इसके लिए फिट इंडिया वेबसाइट लिंक पर विद्यार्थी का रजिस्ट्रेशन शुरू है। हजारीबाग जिले में अब तक 80 विद्यालय सहित लगभग 155 विद्यार्थी ने रजिस्ट्रेशन कराया है। बता दें, प्रथम स्थान लाने वाले स्कूल को एक लाख, विद्यार्थी को दस हज़ार मिलेगा। वहीं द्वितीय स्कूल को पचास हज़ार एवं विद्यार्थी को पाँच हज़ार रुपया मिलेगा। वहीं राष्ट्रीय स्तर पर चैंपियन स्कूल को पच्चीस लाख, विद्यार्थी को दो लाख पचास हज़ार मिलेगा। पलामू टाइगर में अब ऐप व कैमरा से होगी बाघों की गिनती। झारखंड के एकमात्र बाघ आरक्षित पलामू टाइगर रिजर्व में वैज्ञानिक और उच्च तकनीकी संसाधन का प्रयोग कर इस बार बाघों की गिनती की जाएगी। बता दें, बाघों की गणना में एनटीसीए द्वारा launch mobile application M stripes app व कैमरा ट्रैपिंग तकनीकी का इस्तेमाल होगा। बता दें, एम स्ट्राइप ऐप के इकोलॉजिकल वर्जन के इस्तेमाल से न केवल बाघ का फोटो बल्कि लोकेशन का पूरा डाटा ऐप खुद स्टोर कर लेगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.